तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा 20 दिन में अडर लेवटी डबल करें। जी हाँ दोस्तों, ये आप कर सकते हैं क्योंकि शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का। पशुओं की हर समस्या, हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो चाहे आपकी गाय हो, चाहे भैंस हो, चाहे वो प्रेग्नेंट हो, गाभिन हो, या फिर दूध दे रही हो, ब्याई हुई हो, या फिर वो पहले ब्यात में हो या दूसरे में हो या तीसरे चौथे में हो, किसी भी सूरत में आप अपने पशुओं को जो आज देसी नुस्खा बताऊंगा, देसी नुस्खा भी वो दोस्तों जो आपके घर में दो चीज़ें आपकी रसोई में मिल जाएंगी, वो खिलाकर आप अपने पशु की अडर लेवटी डबल कर सकते हैं। ब्याने के बाद वो दूध भी ज़्यादा देगा। तो दोस्तों ये क्या नुस्खा है, कितने दिन देना है, कैसे कैसे बनाना है, वो सब कंप्लीट जानकारी आज आपको इस वीडियो में दूंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो कर लीजिए, साथ ही हमारे Facebook page today farming zone को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया, आप मात्र घर पर आपकी रसोई में जो दो चीज़ें हैं वो खिलाकर अपनी गाय भैंस का अडर भी ज़्यादा बड़ा कर सकते हैं, डबल कर सकते हैं और ब्याने के बाद वो दूध भी ज़्यादा देगा। और आप ये प्रेग्नेंट गाय भैंसों को भी दे सकते हैं या तो फिर जो ब्याई हुई है उनको भी देकर उनका भी अडर और दूध बढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों इसके और भी कई सारे फ़ायदे हैं, वो क्या है तो दोस्तों जो आपके पशुओं में ये अडर ना बढ़ने वाली या फिर दूध कम होने वाली जो शिकायत है वो पशुओं में जो विटामिन्स और मिनरल्स की कमी हो जाती है उनके कारण देखी जाती है। तो ये नुस्खा देकर उसकी ये कमी को भी दूर कर सकते हैं। उसके विटामिन्स और मिनरल्स भी जो पशुओं को ज़रूरी होते हैं वो आप उनको इस नुस्खे से दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो आपके पशु में किसी भी प्रकार की कमजोरी है, वो खाना पीना ठीक से नहीं कर रहा है, वो भी ठीक हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपका पशु किसी भी तरह की स्ट्रेस में चला गया है, मिल्क फीवर में चला गया है, बीमार हो गया है या तो फिर इन्वायरमेंटल स्ट्रेस में चला गया है तो उस सब को भी ये दूर कर देगा। इसके अलावा दोस्तों आपके पशु की इम्यूनिटी को भी ये बढ़ाएगा। इसके अलावा दोस्तों और भी पशुओं की बहुत सारी जो थनों की बीमारी होती है या तो फिर जो दूध कम होने वाली शिकायतें होती है वो सब दूर कर देगा। इसके अलावा एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है दोस्तों कि ये बिल्कुल देसी घरेलू नुस्खा है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है, फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। तो दोस्तों ये नुस्खा आपने कैसे तैयार करना है? तो दोस्तों इसके लिए जैसे मैंने पहले ही बताया कि दो चीज़ों की ज़रूरत है और दोनों ही आपके घर में आपकी रसोई में आसानी से मिल जाएगी। तो इसमें पहला है दो किलो तिलों का तेल आपने लेना है, तिल्ली का तेल भी इसको बोल सकते हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों आपने एक किलो नींबू लेने हैं। नींबुओं को आपने काट कर दो टुकड़ों में करना है, यानी कि एक नींबू को आपने काट कर उसके दो टुकड़े कर लेने हैं। तो दोस्तों ये दो चीज़ें ही आपने लेनी है। अब दोस्तों ये आपने तैयार कैसे करना है, आपने जो दो किलो तिलों का या तिल्ली का तेल लिया है उसको एक चूल्हे पर रखकर गर्म कर लीजिए और उसमें जो एक किलो नींबू लिए हैं उनके दो टुकड़े आपने किए हैं उनको डाल दीजिए। और दोस्तों इसको आप तब तक गर्म करते रहे, तब तक पकाते रहे जब तक वो नींबू पककर काले ना हो जाए। आप उनको छू कर देखो तो ऐसा न लगे कि इसमें नींबू है, बल्कि एक पेस्ट सा बन गया हो उनको गल कर पककर। तो दोस्तों इस तरह से आपका देसी नुस्खा तैयार हो जाएगा। अब ये आपने देना कितना है, कितने दिन देना है, तो दोस्तों ये आपने अगर आपकी गाय भैंस गाभिन है तो आपने उससे ब्याने से 20 या 30 दिन पहले आपने ये देना है और 100 ग्राम रोज़ का देना है। इससे आपकी जो गाभिन गाय भैंस है वो अच्छा अडर बना लेगी, बड़ी लेवटी बना लेगी और ब्याने के बाद दूध भी ज़्यादा देगी। दूसरा दोस्तों आपकी गाय भैंस अगर ब्याई हुई है और उसका दूध कम हो गया है या दूध कम दे रही है तो दोस्तों उसको भी आप ये दे सकते हैं। ब्याने के आपने पाँच दिन बाद ये शुरू करना है और उसके 20 से 30 दिन लगातार आपने ये देना है तो आपकी गाय भैंस का तब भी अडर काफ़ी बड़ा हो जाएगा और अत्यधिक मात्रा में उसका दूध भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों दोनों ही सूरत में ये आप दे सकते हैं, ब्याने से पहले भी और ब्याने के बाद भी। ब्याने से पहले देकर भी आप अपने पशु की अडर लेवटी ज़्यादा बड़ी कर सकते हो और ब्याने के बाद अडर लेवटी भी बढ़ा सकते हैं और दूध भी बढ़ा सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों जो मैंने बताया कि इस तरह की जो शिकायतें होती है दूध कम होने वाली या अडर छोटा रहने वाली, तो ये आपके पशुओं में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी के कारण होता है। तो इसके लिए आपने अच्छी कंपनी का मिनरल मिक्सचर अपने पशुओं को देना होता है जिसमें सभी प्रकार की विटामिन्स हो और सभी प्रकार के मिनरल्स हो। तो ये सभी चीज़ें जो आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं, मिल्को पूर्णा मिल्क बूस्टर, मिल्क बूस्टर का मतलब ही होता है दूध बढ़ाने वाला। तो इस पाउडर में ये सभी विटामिन्स और मिनरल्स है। इसके साथ ही दूध बढ़ाने वाले पीली शतावर, अजवाइन, सौंफ, इस तरह के सभी चीज़ें भी इसमें मौजूद हैं। तो ये आपने अपने पशु को इस नुस्खे के साथ ज़रूर देना है। इससे दोस्तों देना कैसे है, ये आपने 50 ग्राम पाउडर लेना है और 50 ग्राम ही गुड़ लेना है आपने। गुड़ को कूट कर अच्छे तरह से थोड़ा सा पाउडर सा बना लीजिए और उसमें अच्छे से ये 50 ग्राम पाउडर मिला लीजिए। फिर दोस्तों ये आपने शाम के समय अपने पशु को देना है। जब शाम के समय आपका पशु खा पी कर बैठ जाता है और जुगाली करने लगता है, तब ये आपने अपने पशु को देना है 50 ग्राम पाउडर और 50 ग्राम गुड़। इसके देने के बाद दोस्तों आपने सुबह तक अपने पशु को कुछ भी खिलाना पिलाना नहीं है। पूरी रात ये पाउडर अपना काम करेगा और सुबह ही आप देख लेना आपकी जो गाय है या भैंस है उसका दूध काफ़ी बढ़ा हुआ मिलेगा। और दोस्तों ये आपने बकरियों को 20 ग्राम ही देना है, 20 ग्राम गुड़ और 20 ग्राम ये उनको भी रात के समय ही देना है। इसके साथ दोस्तों और भी अच्छा रिजल्ट चाहते हो और भी ज़्यादा बड़ा अपनी गाय भैंस का अडर बनाना चाहते हैं या अत्यधिक मात्रा में उसे दूध लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आपने अपने गाय भैंसों को विटामिन एच ज़रूर देना चाहिए। विटामिन एच के बहुत सारी कंपनियों के बहुत सारे प्रोडक्ट्स आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इनमें से कोई एक प्रोडक्ट आपने ले लेना है और ये ज़्यादातर दोस्तों आपने 20 एम एल डेली का देना होता है। वैसे हर कंपनी के प्रोडक्ट की अलग-अलग डोज होती है, तो बेहतर यही रहेगा जहाँ से आप इसको ख़रीद कर लेकर आओ उससे पूछ ले भाई ये रोज़ का आपने कितना देना है, किस तरह से देना है। और इसको देने का तरीका ये है दोस्तों कि आप ये 20 एम एल एक रोटी पर रख लीजिए, उसको चोपड़ लीजिए और वो रोटी अपने पशु को खिला दीजिए। दूसरा तरीका ये है दोस्तों जो कि सबसे अच्छा है वो ये कि एक सिरिंज में आप ये 20 एम एल भर लीजिए और पशु के मुंह में सीधा धार मार दीजिए, तो ये सबसे बेस्ट तरीका है। और दोस्तों एक और बात बता दूं, ये पानी से बचा कर देना होता है क्योंकि ये पानी के साथ काम नहीं करता है। तो इस तरह से दे कि आपका पशु ने ये देने से एक घंटा पहले कुछ खाया पिया हो और इसके देने के एक घंटा बाद ही आपने कुछ अपने पशु को खाने पीने को देना है, यानी कि भूखा सा पेट देखकर आपने अपने पशु को ये देना है। रोज़ का 20 एम एल ज़्यादातर की डोज यही होती है। तो दोस्तों ये तीन चीज़ें आप अपने पशुओं को खिलाकर उनका अडर भी डबल कर सकते हैं, ब्याने के बाद उनका दूध भी डबल कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर या बीमारी पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसका पूरा 100% इलाज बताऊंगा। तो दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।